दिमाग ठीक कर दूंगा, ऑफिस से उठाकर ले आऊंगा, कोशिश करना कि मेरी तीसरी आंख ना खुले। एक ऑडियो वायरल है, ऑडियो बताया जा रहा है बीजेपी के फायर ब्रांड नेता sangeet som का। sangeet som उसमें किसी अधिकारी को धमकाते नजर आ रहे हैं। वायरल ऑडियो की बात कर रहा हूं, पहले वो वायरल ऑडियो सुन लीजिए।
अगर जरा सी गड़बड़ हुई तो दिमाग ठीक कर दूंगा।
सर मेरी क्या गड़बड़ होगी वहाँ पे? मैं मैं इलेक्शन करा रहा हूँ कि सर वहाँ पर सर?
नहीं, ऑफिस से उठा कर लाऊंगा तो मैं वहीं और जहां इलेक्शन हो रहा है। फिर दिमाग खराब है तुम्हारे? मतलब तुम इतने एक्टिंग में बात करोगे, शर्म नहीं आ रही तुम्हें?
अरे सर अरे अरे सर मैं ये पूछ रहा हूँ कि हुआ क्या है सर?
किससे बात कर रहे हो?
मैं तो ये कह रहा हूँ निर्वाचन अधिकारी नियुक्त किया, वो इलेक्शन करा रहा है। आप बताइए तो सर बात क्या है सर?
तुमने नहीं कहा उसे कि पांच बजे के बाद कैसे पर्चा एक्सेप्ट कर लोगे तुम किसी का? कैसे करा तुमने? तुमने कैसे कहा उसे निर्वाचन अधिकारी को कर लो तुम इसे?
पाँच बजे के बाद कोई क्यों करेगा सर?
मिस्टर ए आर, ये ध्यान रखना, मुझे तीसरी आंख ना खोलनी पड़े बस। और तुम्हें पता है मेरे बारे में, मैं नहीं सुनता तो फिर कहीं नहीं सुनूंगा किसी की भी।
वायरल ऑडियो में नेताजी ये कह रहे हैं तीसरी आंख न खोलनी पड़ जाए, उठाकर ले आऊंगा, मुझे नहीं समझते क्या, समझा दूंगा, कैसे पांच बजे के बाद नॉमिनेशन दाखिल कर लिया। ये सब कुछ एक चुनाव अधिकारी को कहा जा रहा है। उत्तर प्रदेश में गन्ना समितियों का चुनाव चल रहा है और उसी के संबंध में एक फोन कॉल जो उन्होंने किसी अधिकारी को किया और उसमें धमकाते नजर आ रहे हैं, क्या कुछ कह रहे हैं, और बताया जा रहा है कि यह audio Sangeet Som BJP fire brand नेता का है, जिसमें कह रहे हैं दिमाग ठीक कर दूंगा, ऑफिस से उठा कर लाऊंगा। और अब इस विषय में ट्वीट आ गया है, मतलब विपक्ष के नेता akhileshyadav जी का, इन्होंने सवाल पूछा है, कहा है कि भाई उत्तर प्रदेश बके भाजपा के नेताजी की धमकीपूर्ण अभद्र भाषा किससे प्रेरित है, कहने की जरूरत है क्या, जैसा जिसका होता है हम जोली वैसा ही होती है उसकी बोली, akhileshyadav कह रहे हैं। akhileshyadav का कटाक्ष दरअसल मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को लेकर है, जैसा मैं समझ पा रहा हूं। और ये कह रहे हैं कि भाई जैसा लोग कहते हैं, जैसे हमराही होते हैं वैसे ही लोगों की बोली होती है। और उसके बाद इस ऑडियो में जो कुछ आपने सुना होगा, sangeet som से जुड़ा ये कोई पहला विवाद नहीं है। sangeet som और विवादों का बहुत पुराना नाता है। हिंदू फायर ब्रांड नेता बना माने जाते हैं और कई बार आपने सुना होगा अलग-अलग मुद्दों पर sangeet som का नाम आता है। लोकसभा चुनाव के दौरान भी जो, अ, मुजफ्फरनगर में संजीव बालियान बनाम sangeet som बताया गया और बताया गया कि sangeet som के साथ ठाकुरों का वो धड़ा, राजपूतों का वो धड़ा नाराज है संजीव बालियान के टिकट फिर से मिलने से।
और दो बड़े और कद्दावर नेताओं की लड़ाई में क्या हुआ, संजीव बालियान मुजफ्फरनगर की सीट हार गए। लगातार लोकसभा चुनावों के दौरान बताया जाता रहा कि उत्तर प्रदेश में राजपूत जो हैं, जो ठाकुर वोटर हैं, वो नाराज हैं और उन नाराज नेताओं में से एक उस समय संगीत सोम भी बताए जाते रहे। अब संगीत सोम ने जो अधिकारी को क्या-क्या कहा है देख लीजिए। कह रहे हैं मेरे बारे में जितना समझा रहा हूं उतना ही समझ लो। और उसके बाद जो अधिकारी है वो कौन है, कोऑपरेटिव के एआर हैं दीपक थरेजा, इनको फोन किया गया और धमकी भरे अंदाज में उनसे कहा गया कि भाई तुम्हें पता है ना मेरे बारे में, किसी की सुनता नहीं हूं, जितना समझा रहा हूं उतना समझ लो, जरा सी गड़बड़ हो गई तो दिमाग ठीक कर दूंगा, ऑफिस से उठाकर लाऊंगा जहां इलेक्शन हो रहा है, शर्म नहीं आती क्या, किससे बात कर रहे हो, पांच बजे के बाद कैसे पर्चा एक्सेप्ट कर लोगे तुम, तुमने कैसे कहा निर्वाचन अधिकारी को पर्चा एक्सेप्ट कर लो। ये ऑडियो लगातार इंटरनेट पर वायरल है। दरअसल विवाद इस बात को लेकर है, जैसा मैंने आपको कहा, उत्तर प्रदेश में गन्ना समितियों के चुनाव चल रहे हैं और उन्हीं चुनाव के संबंधों में कुछ लोग शिकायत लेकर के पहुंच गए संगीत सोम के बाद कि गुरुजी पांच बजे के बाद भी कुछ लोगों का नॉमिनेशन जो है पर्चा दाखिल हो रहा है। और इसी संबंध में वो अधिकारी दीपक थरेजा को बोल रहे हैं फोन करके ऑडियो में कि भाई आप कैसे पांच बजे के बाद पर्चा दाखिल कर सकते हो, जो ऑडियो में सुनाई दे रहा है। और दीपक थरेजा बार बार कह रहे हैं कि आपको हमसे क्या उम्मीद है, आप हमसे क्या चाहते हैं, आपको कौन सी बात बुरी लग गई, जिस पर वो कह रहे हैं sangeet som viral audio में जो संगीत सोम का बताया जा रहा है कि तीसरी आंख न खोलनी पड़ जाए। और अब ये मामला राजनीतिक तूल पकड़ता जा रहा है। जरूर संगीत सोम ने शिकायतों को ऊपर वो फोन किया था, लेकिन अब यह मामला बीजेपी बनाम विपक्ष या बीजेपी बनाम samajwadiparty हो गया है, क्योंकि खुद akhileshyadav ने संगीत सोम के इस वायरल ऑडियो पर ट्वीट कर दिया है।